तो हेलो दोस्तों, हमारे youtube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Whatsapp की नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर गूगल ने अपनी बहुत ही अच्छी सर्विस को लॉन्च किया है। तो अब आपको Whatsapp को भूल जाना पड़ेगा, क्योंकि Whatsapp की नई प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है, जिसकी वजह से सभी लोग Whatsapp को छोड़ना चाहते हैं। लेकिन वो ये बात सोचते हैं कि हम Whatsapp के बाद किस पर वीडियो कॉल करें, किसके माध्यम से हम किसी से चैटिंग करें। तो वो गूगल ने बहुत ही आसान कर दिया है, क्योंकि गूगल ने अपनी Gmail ऐप पर बहुत ही ज़्यादा फीचर्स दे दिया है, जहां पर आप बिल्कुल Whatsapp के सारे फीचर्स यूज कर सक-, कर सकते हैं। तो आपको मैं बताना चाहूँगा, Gmail ऐप तो बहुत अच्छी तरीके से आप लोग Gmail ऐप को जानते होंगे। जैसा कि मैंने यहाँ पर सेटिंग किया हुआ है, चैट रूम मीट चार ऑप्शन यहाँ पर हमको मिले हुए हैं। तो मैं इसे दो तीन दिन से जब इसको मैंने यूज किया तो जाना है कि यहाँ पर भी आप ऑडियो कॉल, वीडियो कॉल बहुत ही अच्छी तरीके से बिल्कुल Whatsapp की तरीके से कर सकते हैं। तो इसे एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को यहाँ पर ओपन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर प्ले स्टोर को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद सर्च बार में आपको टाइप कर देना है Gmail। Gmail टाइप करने के बाद दोस्तों ये सभी के मोबाइल में डाउनलोड होती है, बस इसको आपको अपडेट करना है। अगर आपके मोबाइल पर अपडेट नहीं है तो मैंने एक दो दिन पहले इसे अपडेट किया था, तभी इसके feature के बारे में मुझे पता चला है। तो मैंने यहाँ से अपडेट कर रखा, तो सिंपली इसको ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद गाइज आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो फर्स्ट, फर्स्ट टाइम आपको इसको एक्टिवेट करने के लिए जियो वीडियो कॉल सभी को एक्टिवेट करने के लिए गूगल की ये सर्विस है। तो सभी को एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको जो ऊपर साइड में थ्री लाइन का ऑप्शन मिलता है, तो आपको थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आप, आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल नंबर पर जितने भी Gmail आईडी लॉगिन होगी वो आपके सामने आ जाएंगे। तो आपको जो Gmail आईडी है जिससे आप ये सेट करना चाहते हैं, तो आपको उसी Gmail आईडी पर क्लिक करना है। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए मैंने टिक किया हुआ है। तो एक बार आपको मैं हटा के दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं हटा देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मैं इसको हटा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे हटा दिया है दोस्तों। हटाने के बाद फिर से यहाँ पर मैं बैक आ चुका हूँ। उसके बाद आपको मैं दिखाऊंगा कि इसे एक्टिवेट कैसे करना है। तो मैंने हटा दिया है। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं कि ये सारे ऑप्शन हट चुके हैं, जो अभी केवल मीट का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर ऊपर साइड में आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा।
थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे सेटिंग में आएंगे। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने Gmail को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो नीचे आएंगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं show the chat and room tab. तो आपको यहाँ पर जो बॉक्स मिल जाता है इसको आपको टिक कर देना है। जैसे आप इस बॉक्स को टिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ये एक्टिवेट हो चुका है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन आ चुके हैं। पहला ऑप्शन मेल का, दूसरा ऑप्शन चैट का, रूम का, मीट का। यानी कि आप जूम ऐप के लिए जो किसी से मीटिंग करते हैं तो वो भी काम आप यहीं से बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। चैट करने के लिए बस चैट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। चैट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जिस भी चैट को यहाँ पर न्यू चैट के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर कोई भी चैट नंबर को सेव कर लेना है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर आपको नाम डालना, उसके बाद उसका फ़ोटो लगाना है, उसके बाद उसकी Gmail आईडी डालना है। जैसे वहाँ पर आप नंबर से नाम सेव करते थे वैसे आपको यहाँ पर Gmail आईडी डालनी है। उसके बाद आप बहुत ही आसान तरीके से वीडियो फ़ोटो किसी को भी शेयर कर सकते हैं और डायरेक्ट चैटिंग कर सकते हैं, बिल्कुल चैटिंग कर सकते हैं। बिल्कुल Whatsapp जैसा feature यहाँ पर गूगल ने दे दिया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आपको जरूर बताना है। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद।